ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। आज हम व्रतों के बारे में यहाँ चर्चा करेंगे। सर्वप्रथम व्रत संबंधी जो साधारण नियम है उन्हें जान लेना बेहतर है। उसके बाद आज केवल दो व्रतों का हम यहाँ चर्चा करेंगे, कार्तिक स्नान का व्रत और करवा चौथ का व्रत, जिसे करक चतुर्थी कहते हैं। तो कार्तिक के महीना के ये दो व्रत बहुत महत्वपूर्ण है, कार्तिक स्नान और करवा चौथ का व्रत। इन दो व्रतों पर यहाँ पर चर्चा करेंगे, प्रकाश डालेंगे, आपको बताएंगे। उससे पहले व्रतों से संबंधित जो कुछ विशेष नियम हैं उन्हें जान लेना बहुत जरूरी है। व्रतों के प्रभाव से मनुष्य की आत्मा शुद्ध होती है, संकल्प शक्ति बढ़ती है, बुद्धि, विचार, चतुराई या ज्ञान तंतु विकसित होते हैं। मनुष्यों के कल्याण के लिए व्रत स्वर्ग के सोपान अथवा संसार सागर से तार देने वाली प्रत्यक्ष नौका है। शरीर के अंतःस्थल में यानी अंतर्भाव में, अंतर्मन में परमात्मा के प्रति भक्ति, श्रद्धा और तल्लीनता का संचार होता है। व्यापार, व्यवसाय, कला, कौशल, शास्त्रानुसंधान और व्यवहार कुशलता का सफल संपादन उत्साहपूर्वक किया जाता है। यानी आपको तेज प्राप्त होता है, वाणी में ओज प्राप्त होता है और सुखमय दीर्घ जीवन के आरोग्य संसाधनों का स्वतः संचय हो जाता है। ऐसा दूसरा आसान अन्य कोई साधन नहीं है, क्योंकि तपस्या या सन्यासी होना या बैरागी होना ये सब कठिन कार्य हैं, लेकिन व्रत और उपवास के जरिए कोई भी साधारण गृहस्थ मनुष्य इन्हें आसानी से कर सकता है और इन सब के लाभ प्राप्त कर सकता है। तो इसमें कुछ विशेष नियम रहते हैं जो कि लगभग प्रत्येक व्रत पर लागू होते हैं या उपवास पर लागू होते हैं। पहले उन्हें जान लेना जरूरी है, उसके बाद में हम कार्तिक स्नान और करवा चतुर्थी के व्रत का यहाँ विधान वर्णन करेंगे।
तो सबसे पहले तो ये कि व्रत और उपवास, ये फर्क क्या है। तो लोक प्रसिद्धि में व्रत और उपवास दो चीजें होती हैं और ये कायिक, वाचिक, मानसिक, नित्य, नैमित्तिक, काम्य, एकभुक्त, अयाचित, मितभुक्त, चांद्रायण और प्रजापात्य, इन इस रूप में किए जाते हैं। वास्तव में व्रत और उपवास दोनों एक ही हैं, अंतर केवल इतना है कि व्रत में भोजन किया जा सकता है और उपवास में पूरी तरह से निराहार रहना पड़ता है। इनके कायकाद से तीन भेद हैं: शस्त्राघात, मर्माघात और कार्यहानि आदि जनित हिंसा के त्याग से कायिक व्रत होता है, यानी शारीरिक व्रत होता है। यह सब कार्य नहीं करना चाहिए। सत्य बोलने और प्राणी मात्र से निर्वैर रहने, यानी किसी प्रकार का वैर या विरोध या क्रोध न मानने से वाचिक, यानी जिह्वा से किसी भी प्रकार से किसी के लिए कोई भी अशुद्ध, असत्य, मिथ्या, गलत या दुर्वाणी, इसका उच्चारण नहीं करना चाहिए। और है मन को शांत रखना, तो मन को शांत रखने की दृढ़ता से मानसिक व्रत होता है। तो जब भी व्रत करेंगे तो ये तीनों व्रत एक साथ से शामिल होना चाहिए। तो कायिक, वाचिक और मानसिक, ये तीन व्रत आप नहीं करते किसी भी व्रत में तो आपका व्रत पूर्ण नहीं होता या व्रत नहीं होता, वो अधूरा रहता है या असफल हो जाता, निष्फल हो जाता है। अब पुण्य संचय से एकादशी आदि नित्य व्रत, पाप क्षय के लिए चांद्रा चांद्रायण आदि नैमित्तिक व्रत और सुख सौभाग्य आदि के लिए वट सावित्री आदि, ये सब काम्य व्रत माने गए हैं। इनमें द्रव्य विशेष के भोजन और पूजन आदि की साधना के द्वारा साध्य व्रत प्रवृत्ति रूप होते हैं और केवल उपवास आदि करने के द्वारा साध्य व्रत निवृत्ति रूप हो जाते हैं। इनका यथोचित उपयोग फल प्राप्त होता है। अब एक भुक्त जो व्रत है ये स्वतंत्र, अन्यांग और प्रतिनिधि, इसके तीन भेद हैं।
दिन अर्ध व्यतीत होने पर, यानी आधा दिन व्यतीत होने पर स्वतंत्र एक भुक्त होता है, यानी जो आधे दिन का व्रत करें और उसके बाद में स्वतंत्र हो जाता है व्रत, तो वो एक भुक्त व्रत कहलाता है। मध्याह्न में अन्यांग किया जाता है और प्रतिनिधि जो व्रत है वो आगे पीछे भी हो सकता है। नक्त व्रत ये रात में किया जाता है। उसमें यह विशेषता है कि गृहस्थ रात्रि होने पर उस व्रत को करें और सन्यासी तथा विधवा सूर्य के रहते हुए करें। अयाचित व्रत में बिना मांगे जो कुछ मिले उसी को निषेध काल बचाकर दिन में या रात में जब अवसर हो तभी केवल एक बार भोजन करें। और मित भुक्त में प्रतिदिन दस ग्रास या एक नियत प्रमाण का भोजन करें। अयाचित और मितभुक दोनों व्रत परम सिद्धि देने वाले होते हैं। और इस संबंध में अन्य कुछ विशेष बातें हैं जिनका ध्यान रखना आवश्यक है। तिथि और पक्ष और वार, ये सब निर्णय तो व्रत के अनुसार या जो पंचांग चल रहा हो उसके अनुसार किया जाता है। जैसे इस बार अभी चतुर्थी तिथि का क्षय हो गया है, यानी चतुर्थी तिथि नहीं पड़ रही, तो ऐसी दशा में करवा चौथ तृतीया यानी तृतीय तिथि को मनाई जाएगी। तो चतुर्थी न पड़ने पर क्यों मनाई जाती है ये करवा चौथ तृतीया को, ये हम आगे बताएंगे करवा चौथ के व्रत में। तो अब मैं आपको इस संबंध में कुछ और विशेष विवरण बताता हूं। सूर्योदय की तिथि यदि दोपहर तक न रहे तो वह खंडा कहलाती है, खंडा तिथि, खंड तिथि हो जाती है। उसमें व्रत का आरंभ और समाप्ति दोनों वर्जित है। और सूर्योदय से सूर्यास्त पर्यंत रहने वाली तिथि अखंडा रहती है, अखंडा कहते हैं इसको। यदि गुरु और शुक्र अस्त न हुए हों तो उसमें व्रत का आरंभ अच्छा माना जाता, अच्छा होता है। जिस व्रत संबंधी कर्म के लिए शास्त्रों में जो समय नियत है उस समय यदि व्रत की तिथि मौजूद हो तो उसी दिन उस तिथि के द्वारा व्रत संबंधी कार्य ठीक समय पर ही करना चाहिए। तिथि का क्षय और वृद्धि वृद्धि का व्रत का निश्चय करने में कोई कारण नहीं बनता है। इसका हम आगे स्पष्ट करेंगे। तो इसमें तिथि और उससे संबंधित किसी योग्य गुरु से या शास्त्रज्ञ से निर्णय तत्कालीन पंचांग के अनुसार करा लेना चाहिए, या विशेष रूप से जो प्रकाशन में आती हैं या हमारी सी डी और कैसेटों में जो दिए गए विवरण हैं, या फेसबुक पर, ट्विटर पर या व्हाट्सएप पर जो ज्योतिष और तंत्र मंत्र संबंधी जानकारियां प्रकाशित होती हैं, उसमें हम समय समय पर ये जानकारियां देते रहते हैं, उनमें देख लेना चाहिए। या निकटस्थ किसी योग्य गुरु, ब्राह्मण, जो भी आपके विद्वान हो, उनसे पूछ लेना चाहिए। आज के सूर्योदय से कल के सूर्योदय तक एक दिन होता है, जिसे वार कहते हैं। यानी वार रात के बारह बजे खत्म नहीं होता, एक सूर्योदय से दूसरे दिन के सूर्योदय तक एक वार रहता है, उसको एक दिन कहते हैं। और उसके दिन और रात्रि ये दो भाग हैं। पहले भाग यानी दिन में प्रातः संध्या और मध्याह्न संध्या, तथा दूसरे भाग रात्रि में सायान्ह और निशीथ, ये है। इनके अतिरिक्त पूर्वाह्न, मध्याह्न, अपराह्न और सायान्ह, इस रूप में ये चार भाग माने हैं। व्यास जी ने दिन भर के पांच भाग निश्चित किए हैं। तो इसके लिए कहा गया है, पूर्वाह्न प्रथमम सार्धम मध्याह्न प्रहरम तथा आतृतीयाद पराह्न सायनाश्च तथा परम। तो इस प्रकार से ये वार का या दिन का और दिन के भाग और रात्रि के भाग किए गए हैं। सूर्योदय से तीन तीन मुहूर्त के प्रातःकाल, संगम, मध्याह्न, अपराह्न और सायान्ह, ये पांच भाग हैं, ये जो व्यास जी के अनुसार है।
त्रिंशत घटी प्रमाण के दिनमान का पंद्रहवां हिस्सा एक मुहूर्त होता है। यदि दिनमान चौंतीस घड़ी के हों तो सवा दो और छब्बीस के हों तो पौने दो का मुहूर्त होता है। तो निर्णय में मुहूर्त और दिन विभाग, इन सब का निर्णय बहुत आवश्यक है। अब प्रदोष काल के बारे में बताते हैं। प्रदोष काल सूर्यास्त के बाद दो घड़ी तक माना जाता है और उषा काल सूर्योदय से पहले रहता है। दान आदि में पूर्वाह्न देवों का समय है, मध्याह्न मनुष्यों का समय है और अपराह्न पितरों का समय है और सायाह्न राक्षसों का समय है। अतः यथा योग्य काल में दान आदि देने से यथोचित फल प्राप्त होता है। अब मुख्य बात है कि व्रत कौन कर सकता है, व्रत के अधिकारी कौन है, किसको व्रत करना चाहिए या कौन व्रत का अधिकारी है। तो इस संबंध में जो शास्त्र कहता है या शास्त्र की जो आज्ञा है वह इस प्रकार है। तो हमारे धर्म शास्त्र के अनुसार, सनातन धर्म के अनुसार, जो अपने वर्णाश्रम के आचार विचार में रत रहते हो, निष्कपट, निर्लोभ, सत्यवादी, संपूर्ण प्राणियों का हित चाहने वाले, वेद के अनुयायी, बुद्धिमान तथा पहले से निश्चय करके यथावत कर्म करने वाले हों, वचन के पक्के, ऐसे मनुष्य व्रत करने के अधिकारी होते हैं। गुण संपन्न ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, स्त्री और पुरुष सभी अधिकारी हैं। केवल सौभाग्यवती स्त्रियों के लिए यह कहा गया है कि पति की सेवा के सिवा उनके लिए न कोई यज्ञ है, न व्रत है और न उपासना है। वे पति की सेवा मात्र से ही स्वर्ग आदि अभीष्ट लोकों में जा सकती हैं। फिर भी वे चाहें तो पति की अनुमति से कोई भी व्रत या उपवास करें, क्योंकि पत्नी पति की आज्ञा मानने वाली होती है, अतः उसके लिए पति का व्रत ही कल्याणकारी है।
तो शास्त्रकारों की व्रतादि के विषय में यह आज्ञा है और उनका आरंभ श्रेष्ठ समय में पति की अनुमति या आज्ञा के अनुसार ही किया जाए। तो इसमें जो श्लोक है वो इस प्रकार से है। पत्नी पत्युरनुज्ञाता व्रताष्ठाधिकारिणी। ये व्यास जी ने इस प्रकार से आज्ञा दी है और स्त्रियों को केवल पति की अनुमति से या आज्ञा से ही किसी व्रत या उपासना को करना चाहिए और उस उसे अलग से करने की वैसे कोई आवश्यकता नहीं होती। इस प्रकार से ये कुछ मुख्य बातें हैं। तो आरंभ में गणपति, मातृका और पंचदेव का पूजन करके नांदी श्राद्ध करे और व्रत देवता की स्वर्णमयी मूर्ति बनवाकर उसका पंचोपचार, दशोपचार या षोडशोपचार पूजन करना चाहिए। मास, पक्ष, तिथि, वार और नक्षत्र आदि में जिसका व्रत हो उसका अधिष्ठाता ही उसका व्रत का देवता होता है। अतः जो भी इस संबंध में निर्णय हो या निर्णय लेना हो तो वो अपने गुरु से या किसी योग्य ब्राह्मण से या विद्वान से इसका निर्णय प्राप्त कर लेना चाहिए। तो अब जो इसमें मुख्य बातें हैं वो ये हैं कि व्रत करने वाले व्यक्ति को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि व्रत आरंभ करने के बाद यदि क्रोध, लोभ, मोह या आलस्यवश उसे अधूरा छोड़ दें तो तीन दिन तक अन्न का त्याग करके फिर उस व्रत का आरंभ करें। व्रत के समय बार बार जल पीने, दिन में सोने, तांबूल चबाने यानी पान चबाने और स्त्री सहवास करने से व्रत बिगड़ जाता है, भंग हो जाता है। व्रत के दिनों में स्तेय यानी चोरी करना, चोर व्यक्ति जो किसी भी प्रकार की चोरी करे आदि से वर्जित रहकर क्षमा, दया, दान, शौच, इंद्रिय निग्रह, देव पूजा, अग्निहोत्र और संतोष के काम करने उचित और आवश्यक हैं। ये कार्य अवश्य करना चाहिए व्रत के दिनों में।
उपवास के दिनों जल, फल, मूल, दूध, हवि, ब्राह्मण की इच्छा, औषधि और गुरु और पूज्यजनों के वचन, इन आठ चीजों से या आठ बातों से व्रत नहीं बिगड़ते। होम अवशिष्ट, खीर, भिक्षा का अन्न, सत्तू यानी सौ सेके हुए जौ का चूर्ण, कण, गौरेण या तृणपुष्प, यावक यानी जौ, शाक, तोरों यानी तोरई, ककड़ी, मेथी आदि, गौ दुग्ध, दही, घी, मूल, आम, अनार, नारंगी और कदली फल यानी केला आदि खाने योग्य हविष्य हैं, यानी इनको व्रत में हविष्य के रूप में ग्रहण किया जा सकता, खाया जा सकता है। व्रत में गंध, पुष्प, माला, वस्त्र और व्रत योग्य अलंकार आदि ग्राह्य हैं, ग्रहण करना चाहिए। व्रत पूजा या हवन आदि में केवल एक वस्त्र, धोती आदि पहनकर या बहुत वस्त्र धारण कर मंत्र आदि के जप करना या होम आदि करना उचित नहीं है। व्रत करने वाला पुरुष हो या सुवासिनी स्त्री हो, संपूर्ण व्रतों में लाल वस्त्र और सुगंधित सफेद पुष्प धारण करें। यहां पर थोड़ा सा भेद आता है वर्ण भेद से। ब्राह्मणों के सफेद और क्षत्रियों के मजीठ जैसे और वैश्यों के पीले और शूद्रों के नीले अथवा बिना रंग के वस्त्र अनुकूल माने जाते हैं। धोती त्रिकच्छ होना चाहिए। त्रिकच्छ का जो विवरण है, तीन लांग की जो धोती बांधी जाती है, इसका विवरण हम पहले भी दे चुके हैं, हमारी और सी डी और कैसेटों में आ चुका है, तो वहां इस संबंध में जानना चाहिए। ये उत्तम मानी गई है। ऐसी धोती बांधने वाले सभी लोग मुनि होते हैं और उन्हें ब्राह्मण पुकारा जाता है या मुनि ब्राह्मण कहा जाता है या ब्राह्मण मुनि कहा जाता है, चाहे वे किसी भी जाति के हों। इसके अतिरिक्त ध्वज युक्त, ग्रंथयुक्त और यवनों के समान दोनों पल्ले खुली हुई इस प्रकार की धोती वर्जित है। इस प्रकार की धोती नहीं पहनना चाहिए। व्रत करने वाला मोहवश बिना आचमन किए क्रिया करे तो उसका व्रत वृथा होता है।
नहाते, धोते, खाते पीते, सोते, छींक लेते समय और गलियों में घूमकर आने पर आचमन किया हो तो भी दोबारा आचमन करें। यदि जल न मिले तो अपने दक्षिण कान यानी दाहिने कान का स्पर्श कर लें। आचमन लेते समय दाहिने हाथ की उंगलियों को मिलाकर सीधी करें और उनमें से कनिष्ठा तथा अंगूठे को अलग रखकर आचमन करें, अथवा दाहिने हाथ के पोरुओं को बराबर करके हाथ को गऊ के कान जैसा बनाकर आचमन करें। लोक व्यवहार में आचमन आदि को भूल जाने पर दाहिना कान छुआ करते हैं। अधोवायु के निकल जाने, आक्रंद करने यानी रोने, क्रोध करने, बिल्ली और चूहे से छू जाने, जोर से हंसने और झूठ बोलने पर जल स्पर्श करना आवश्यक होता है। लेकिन अब उपवास अगर कर रहे हैं तो उपवास में और श्राद्ध में, इन दो क्रिया में दांतों नहीं करना चाहिए, यानी जो आज की भाषा में कहें तो मंजन नहीं करना चाहिए, दातोन करना मना है। यदि अधिक आवश्यक हो तो जल के बारे कुल्ले करें अथवा आम के पल्लव, जल या अंगुली से दांतों को साफ कर लें। व्रत करने वाले को बैल, ऊंट और गधे की सवारी नहीं करना चाहिए। बहुत दिनों तक समाप्त होने वाले व्रत का पहले संकल्प कर लिया हो तो उसमें जन्म और मरण का सूतक नहीं लगता। इसी प्रकार किसी कामना के व्रत में सूतक आ जाए तो दान और पूजन के सिवा व्रत में बाधा नहीं आती। कई व्रत ऐसे हैं जिनमें दान, व्रत और पूजन तीनों होते हैं, जैसे गणेश चतुर्थी, अनंत चतुर्थी और अर्क सप्तमी आदि में व्रतेश्वर की पूजा, वायन आदि का दान और अभीष्ट का व्रत, तीनों चीजें होती हैं। ऐसे व्रतों में अशौच आने पर भी व्रत करते रहना चाहिए, दान और पूजा न करें। इसी तरह से एक और नियम है, बड़े व्रत का आरंभ करने पर, प्रारंभ करने पर यदि स्त्री रजस्वला हो जाए तो उससे भी व्रत में कोई रुकावट नहीं होती। अशौच के मानने में सपिंड, साकुल्य और सगोत्र, इन तीनों का निश्चय आवश्यक होता है। तीन पीढ़ी तक सपिंड, दस पीढ़ी तक साकुल्य और इससे आगे सगोत्र पीढ़ी माने जाते हैं।
इनमें सामान्य रूप से सपिंड में दस दिन, साकुल्य में तीन दिन और सगोत्र में एक दिन अथवा इस स्नान मात्र इतना ही सूतक रहता है और लंबे व्रतों में इससे बाधा नहीं होती। अब व्रत में, तीर्थ यात्रा में, अध्ययन काल में तथा विशेषकर श्राद्ध में दूसरे का अन्न लेने से जिसका अन्न होता है उसी को ही उसका पुण्य प्राप्त हो जाता है। आपत्ति अथवा असामर्थ्यवश यात्रा, असमर्थ हैं और यात्रा करनी पड़ रही है और कोई ऐसा बीच में कुछ कार्य आन पड़ा तो व्रत आदि धर्म कार्य अपने खुद से यानी स्वयं से न हो सके तो उनके स्थान पर पति करे या फिर पत्नी या ज्येष्ठ पुत्र यानी बड़ा पुत्र या फिर पुरोहित पुरोहित करे या फिर भाई करे या फिर मित्र को प्रतिहस्तक बनाकर यानी प्रतिनिधि या एवजी बनाकर उनसे व्रत करवाना चाहिए। तो उपर्युक्त प्रतिनिधि प्राप्त न हो तो वह काम किसी ब्राह्मण से करवाया जा सकता है। तो ये जो क्रम है वो एक सर्वोच्चता से निकृष्टता की ओर है, तो उसी अनुसार प्रथम रूप में उसी को चुनना चाहिए। अब प्रातः सायं और संधि काल में जप, भोजन, दांतों में मूत्र और पुरीष के त्याग में, पितृ कार्य तथा देव कार्य में और दान, योग तथा गुरु के समीप में मौन रहने से मनुष्य को स्वर्ग मिलता है। मौनम सर्वार्थ साधकम, यानी कि मुख्य चीज ये है कि मौन से सर्व प्रकार की सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं और किन किन कार्यों में ये मैं बता चुका हूं। दान, होम, आचमन, देवार्चन, भोजन, स्वाध्याय और पितृतर्पण, ये प्रौढ़पाद हैं, कार्य हैं, इनको उकड़ू बैठकर नहीं करना चाहिए। प्रौढ़पाद तीन प्रकार का होता है। एक यह कि पांवों के तलवे आसन पर रखकर दोनों घुटने मिला के पीढ़ियों को जांघों से लगाकर बैठे। दूसरा, दोनों घुटने आसन पर लगाकर एड़ियों पर आरूढ़ हो। और तीसरा यह कि दोनों पैर सीधे फैलाकर जांघें आसन पर लगा। ये तीनों ही निषिद्ध हैं, ये, ये तीनों ही काम नहीं करना चाहिए।
कन्या, शय्या यानी सुख शय्या यानी सोने की जो पलंग है या जो भी है, और मकान, गऊ और स्त्री, ये केवल एक ही को देना चाहिए। बहुतों को देने पर हिस्सा होने से पाप लगता है, पाप के भागी हो जाते हैं। व्रत में रहकर प्राण रक्षा के अर्थ से केवल जल पीवे। फल, मूल, दूध, जौ, यज्ञ से अवशिष्ट तथा हवि खाए, ये चीजें खाई जा सकती हैं। रोग या पीड़ा में वैद्य की बतलाई हुई औषधि ले। औषधि लेने से, या बीमार व्यक्ति, रोगी व्यक्ति है और उसे कोई औषधि लेना अनिवार्य है, तो वो औषधि को ले सकता, उससे व्रत या उपवास भंग नहीं होता, बिगड़ता नहीं है। और ब्राह्मण की अभिलाषा सिद्ध करे या गुरु की अभिलाषा सिद्ध करे तो अतिशीघ्र और गुरु के वचन से करें। दीर्घ या अदीर्घ सभी व्रतों की पारणा से पूर्ति और उद्यापन से समाप्ति जाननी चाहिए। कदाचित ये दोनों न किए जाएं तो व्रत निष्फल हो जाता है। ब्राह्मण शांत, संत, सुशील, अक्रोधी और प्राणी मात्र का हित करने वाला श्रेष्ठ होता है। इनको पूजा, दान इत्यादि जो भी है वो सब किए जा सकते हैं। अब यहाँ पर इसी में व्रत खंड में ही कुछ और भी चीजें हैं महत्वपूर्ण हैं जो कि इसमें उल्लेखित हैं और बताई जाना आवश्यक है, जो धर्मशास्त्र हमारे कहते हैं उसके अनुसार। ब्राह्मण के कर्म अग्निहोत्र, तपश्चर्या, सत्यवाक्य, वेदाज्ञा का पालन, अतिथि सत्कार और वैश्वदेव साधन, ये मुख्य है। यज्ञोपवीत यानी जनेऊ, ये त्रैवर्णिकों के और विशेषकर ब्राह्मणों के स्वरूप ज्ञान का आदर्श और धर्म कर्म आदि का साधन है। यह सूत, रेशम, गौबाल यानी सुरगौ के रोम, सन, वलकल और तृण पर्यंत से निर्माण किया जाता है। इससे बने हुए यज्ञोपवीत कार्यानुसार उपयुक्त होते हैं। सूत का सर्वप्रधान है। उसके बनाने के लिए सूत के धागे को वामावर्त से तिगुना करके दक्षिणावर्त से नौगुना करना चाहिए और उसे त्रिसर बनाकर गांठ लगाना चाहिए। यज्ञोपवीत धारण करते समय यज्ञोपवीतम परम पवित्रम इसका उच्चारण करना चाहिए। और विसर्जन के समय एतावद्दिनम पर्यंतम से क्षमा मांगनी चाहिए। बाएं कंधे पर यज्ञोपवीत रहने से सव्य और दाएं पर रहने से अपसव्य होता है तथा दोनों के बदले गले में रहने से कंठीवत हो जाता है। मूत्र आदि के त्यागने में इसे कर्णस्थ यानी कान के ऊपर रखना जरूरी होता है और इसके बिना मलमूत्र का त्याग करना निषिद्ध माना गया है। तो यज्ञोपवीत का तो खैर विस्तृत विवरण हमारी अलग से कैसेट और सी डी वगैरह में आएगा या आ चुका है, कुछ जगह बता चुके हैं। अब जैसे कि इसके बाद में दीपावली का पर्व आएगा तो हमारी जो लक्ष्मी तंत्रम की जो सी डी गई है या कैसेट गई है, काफी पहले निकली थी, तो उसमें हमने एक विशेष बात कही थी, जैसे कि कि लक्ष्मी को पाना है तो या तो विष्णु बनना होगा या उल्लू बनना होगा, क्योंकि लक्ष्मी इन दोनों के ही पास रहती है। लक्ष्मी विष्णु की चरणदासी है और उल्लू की सवारी करती है। तीसरे किसी भी अन्य व्यक्ति के पास में लक्ष्मी नहीं रहती। अतः यह आवश्यक है कि यदि आपको लक्ष्मी को पाना है तो या तो विष्णु बनना होगा या उल्लू बनना होगा। तो और आप जितने अंश तक विष्णु के गुण अपने अंदर धारण करेंगे, लक्ष्मी उतने अंश तक आपकी चरणदासी रहेगी, और जितने अंश तक उल्लू के गुण आप अपने अंदर धारण करेंगे उतने अंश तक लक्ष्मी आपकी सवारी करेगी। यानी लक्ष्मी केवल दो ही लोगों के पास रहती है, तो या तो उल्लू बन के रहिए या फिर श्री हरि विष्णु बन के रहिए। अब इन दोनों में से किसके गुण आप कितने अंश तक अपने अंदर उतारते हैं उतने अंश तक आप लक्ष्मीवान बनकर रहेंगे। ये लक्ष्मी की विशेषता है। खैर ये क्योंकि दीपावली नजदीक है इसलिए इस प्रकरण को बीच में मैंने ले लिया। अब मैं आपको आगे जानकारी देता हूं। कलश सोने, चांदी, तांबे या छेद रहित मिट्टी का सुदृढ़ और उत्तम माना गया है। वह मंगल कार्यों में मंगलकारी होता है। जल नदी आदि का बहता हुआ जल, ये जल ब्राह्मण जल माना गया है। सरोवर आदि का बंधा हुआ जल, ये क्षत्रिय जल माना गया है।
कुएं आदि का यानी कूपा आदि का ढका हुआ जल ये वैश्य जल माना गया है और घर के बर्तनों में रखा हुआ जल ये शूद्र जल माना गया है। अतः जब भी आप व्रत उपवास आदि में पवित्र जल लेना चाहें तो इस नियम का स्मरण रखें, या आपको इस प्रकार से जल ग्रहण करना चाहिए और उस जल का उपयोग करना चाहिए। यानी कि सर्व सर्वोत्तम जो है वो बहता हुआ पानी है जल नदी आदि का, और जो सबसे निकृष्ट है वो घर में रखे बर्तनों में रखा हुआ पानी है। अब दुग्ध त्रय, अब दुग्ध त्रितय की बात करते हैं तो दुग्ध त्रितय में दूध, दही और घी, ये तीन चीजें आती हैं। ये गऊ के उत्तम माने जाते हैं, महिषी यानी भैंस के मध्यम और बकरी आदि के निकृष्ट होते हैं। रोग आदि में यथायोग्य सब उपयोगी होते हैं रोग रोग वगैरह में, लेकिन पूजा में जो वो है गऊ का उत्तम, भैंस का मध्यम और बकरी आदि का निकृष्ट। अब मधुरत्रय, मधुरत्रय में घी, दूध और शहद, ये तीन चीजें आती हैं। मधुपर्क में दही एक भाग, शहद दो भाग और घी एक भाग मिलाने से मधुपर्क बनता है। अब कालत्रय, कालत्रय क्या होते हैं? प्रातःकाल, मध्याह्न काल और सायंकाल, इनको कालत्रय कहा जाता है। अब है काल चतुष्टय। तो काल चतुष्टय रात्रि व्यतीत होते समय पचपन घड़ी पर उषा काल, सत्तावन पर अरुणोदय, अट्ठावन पर प्रातःकाल और साठ पर सूर्योदय होता है। इसके पहले पांच घड़ी का ब्राह्म मुहूर्त, ये ईश्वर चिंतन का वक्त होता है। तो ब्रह्म मुहूर्त का और ये घड़ी का जो विवरण है वो मैंने आपको बताया। चार वेदों को तो आप जानते ही हैं। वेद जो है ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। उप उपवेद, अब वेद के अलावा वो जो उपवेद हैं वे हैं आयुर्वेद, धनुर्वेद, गांधर्व और स्थापत्य। ये उनके यथाक्रम उपवेद और ईति, धृति, शिवा और शक्ति, ये योषिता हैं। चतुसम, अब चतुसम जो पूजा में उपयोग किया जाता है या व्रत अनुष्ठान या साधारण पूजाओं में उपयोग होता है, ये चतुसम है कपूर, चंदन, कस्तूरी और केसर। ये चारों समान भाग में होने पर चतुसम कहलाते हैं।
वर्ण, और वर्ण तो जो चार हैं वो सबको पता है, अधिकतर जो है श्रीमद् भगवत गीता में भी आया है और ये वाचस्पति में भी है। और इसके अलावा इसका वर्णन आपके श्लोक के रूप में भी है। तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार वर्ण हैं। तो ब्रह्म क्षत्रिय विद शूद्रा सुप्रसिद्धा, ये वाचस्पति का श्लोक है। पंचदेव में ये कई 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 सीडी कैसेटों में हम पहले बता चुके हैं। सूर्य, गणेश, शक्ति, शिव और विष्णु, ये आराध्य हैं। इनकी गणना विष्णु, शिव, गणेश, सूर्य और शक्ति, इस क्रम से की जाती है। तो इसमें इसकी प्रदक्षिणा में एक गणेश जी के, दो सूर्य के, तीन देवी के यानी शक्ति के, और चार विष्णु के और आदि शिव के। आदि परिक्रमा, शिव की आदि परिक्रमा लगाई जाती है। जलहरी का उल्लंघन नहीं करते, ये स्मरण रखिए। शिव की कभी पूर्ण परिक्रमा नहीं की जाती। शिव मंदिर हो या शिवलिंग हो, केवल आदि परिक्रमा लगाई जाएगी और जलहरी का उल्लंघन यानी जलहरी को पार नहीं करेंगे। पंचोपचार हम बता चुके हैं। पंच नदी जो है उनका विवरण है भागीरथी, यमुना, सरस्वती, गोदावरी और नर्मदा। ये पांच मुख्य पंच नदी कही जाती हैं, इन्हें पंचनद पंचनद बोलते हैं। पंच पल्लव, पंच पल्लव की जो बात आती है, ये पांच पल्लव हैं। तो पंच पल्लव कहा जाता है पीपल, गूलर, अशोक, अशोक का ही नाम आशोपालो है, आम और वट। इन पांच वृक्षों के जो पत्ते होते हैं वे पंच पल्लव कहे जाते हैं। अब पंच पुष्प यानी वो पंच पुष्प हैं, वो क्या है? चमेली, आम, शमी, शमी को खेजड़ा भी बोलते हैं, पद्म यानी कमल और करवीर यानी कनेर। ये जो पांच फूल हैं, पांच पुष्प हैं, इनको पंचपुष्प कहा जाता है। पंचगंध, चूर्ण किया हुआ, घिसा हुआ, दाह से खींचा हुआ, रस से मथा हुआ और प्राणी के अंग से पैदा हुआ कस्तूरी, ये पंचगंध होते हैं। यानी इन पांच चीजों को मिलाने से पंचगंध बनती है। अब पंचगव्य, पंचगव्य जो है क्या होता है उसको सुनिए। तांबे के वर्ण जैसी गऊ का गौमूत्र, गायत्री से आठ भाग, लाल गऊ का गोबर गंध द्वारा से सोलह भाग, सफेद गऊ का दूध आप्यास्व से बारह भाग, काली गऊ का दही दधिक्रावणों से दस भाग और नीली गऊ का घी तेजो असे शुक्र से आठ भाग लेकर मिलाने और फिर उन्हें छान लेने से पंचगव्य बनता है। इस प्रकार से तैयार किए हुए पंचगव्य को यत त्वग स्थित गतम पापम से तीन बार पीवे तो देह के संपूर्ण पाप, ताप, रोग और वैर भाव नष्ट हो जाते हैं। पंचामृत, पंचामृत जो बनता है उसको गऊ के दूध, दही और घी में चीनी और शहद मिलाकर छानने से पंचामृत बनता है। और इसका ये यथाविधि व्रत पूजा या उपासना या उपवास आदि में उपयोग करने से शांति मिलती है। पंचरत्न, तो जिन पंचरत्नों का प्रयोग करते हैं पूजा आदि में या व्रत आदि उपवास आदि में, वो है सोना, हीरा, नीलमणि, पद्मराग और मोती। तो नीलमणि को नीलम भी बोल देते हैं और पद्मराग यानी कि पुखराज होता है, और पद्मराग को लालमणि भी कहा जाता। तो ये निर्भर करता है, अगर पीला रंग का जो है पद्मराग लेते हैं तो वो पुखराज हो जाता है, लाल रंग का लेते हैं तो फिर वो माणिक बन जाता है। ये पंचरत्न है। तो जिसका भी इसमें जैसे भी आपको उपयोग करना हो वो आप कर सकते हैं। षटकर्म, षटकर्म में आते हैं स्नान, संध्या जप, होम, पठन पाठन, देवार्चन और वैश्वदेव तथा अतिथि सत्कार। ये छह कर्म हैं। ये दो जाति के लिए, दो जाति के लिए इनके करना परम आवश्यक है। ये षटकर्मों का द्विजाति। षडंग, हृदय, मस्तक, शिखा, दोनों नेत्र, दोनों भुजा और परस्पर कर स्पर्श, ये षडंग न्यास कहे जाते हैं। सप्तऋषि, सप्तऋषि हैं कश्यप, भारद्वाज, गौतम, अत्रि, जमदग्नि, वशिष्ठ और विश्वामित्र, ये सप्तऋषि कहे जाते हैं। सप्तगोत्र, सप्तगोत्र ये आपको गोत्र आदि के बारे में, आपके कुल वगैरह के बारे में जो जानकारी होती है, तो सप्त गोत्र किसको कहते हैं? पिता, माता, पत्नी, बहन, पुत्री, फुआ यानी बुआ और मौसी, ये सात गोत्र कुटुंब के कहे जाते हैं। सप्त गोत्र को ही कुटुंब कहते हैं। सप्तमृद, हम्म तो सप्तमृद जो है यानी सात प्रकार की मिट्टी, सप्तमृद। सप्तमृद में हाथी घोड़े चलने का रास्ता, जहां से हाथी घोड़े गुजरते हो उस रास्ते की मिट्टी, धूल। संकुचित मार्ग, दीमक, सरिता का संगम, नदियों का संगम, गौशाला और राजद्वार में प्रवेश करने की जगह, इन स्थानों की जो मिट्टी है इनको मिलाएं तो इसे सप्तमृद कहते हैं। सप्तधान्य जो है वो है जौ, गेहूं, धान, तिल, कांगनी, श्यामाक और देवधान्य, ये सप्तधान्य। अब है सप्तधातु, तो सप्तधातु सोना, चांदी, तांबा, आरकूट, लोहा, रांगा और सीसा, ये सप्तधातु कही जाती हैं। अब अष्टांग अर्घ्य, ये हमारी अलग सीडी कैसेटों में आ चुका है। अष्ट महादान जो होते हैं वो भी आ चुके हैं, लेकिन उनका वर्णन यहाँ जरूरी है। तो अष्ट महादान जो है वो है कपास, नमक, घी, सप्तधान्य, सुवर्ण, लौह, पृथ्वी और गौ, ये महादान है। ये शास्त्रों के अनुसार अष्ट महादान माने गए हैं। इसमें दस औषधि जो है उनको उसमें आती हैं कूट, जटामासी, दोनों प्रकार की हल्दी, मुरा, शिलाजीत, चंदन, बच, चंपक और नागरमोथा। ये दस जो द्रव्य हैं ये सर्वौषधि कही जाती हैं, यानी दशौषधि कहते हैं। अब दस प्रकार के दान सुनिए। दस प्रकार के जो दान हैं जो कि उपवास वालों को, व्रत वालों को या पूजा पाठ वालों को या जो सनातन धर्म का पूर्ण निर्वाह करते हैं धर्मात्माओं को वो करना चाहिए। गौ, भूमि, तिल, सुवर्ण, घी, वस्त्र, धान्य, गुण, चांदी और लवण यानी नमक, ये दस दान होते हैं। अब नमस्कार, तो अभिवादन के समय जो मनुष्य दूर हो जल में हो या दौड़ रहा हो या धन से गर्वित हो या नहाता हो या मूढ़ हो यानी मूर्ख हो या अपवित्र हो, तो ऐसी अवस्था में उसे नमस्कार नहीं करना चाहिए। ये शास्त्र आज्ञा है, ये धर्मशास्त्र की आज्ञा है। यानी इन लोगों को नमस्कार कभी भी भूल कर भी नहीं करना चाहिए। इस प्रकार के आचार विचार, व्रत, उपवास, पूजा पाठ और हरि स्मरण, ये सब स्वर्गीय सुख प्राप्त होने के प्रधान समान है। अब मैं आपने तंत्र शास्त्र में, मंत्र शास्त्र में, धर्म शास्त्र में, पूजा पाठ और व्रत उपवास आदि में कुछ विशेष चीजें सुनी होंगी। यक्ष कर्दम, शतकर्दम और ब्रह्मकूर्च। यक्ष कर्दम की स्याही बनाए, ऐसा कहीं आप सुनते आए होंगे। तो यक्ष कर्दम क्या होता है, शतकर्दम और ब्रह्मकूर्च क्या होते हैं, अब मैं इनके बारे में आपको जरा सी जानकारी दे के आप सीधा व्रत पर चलेंगे। तो यक्ष कर्द यक्ष कर्दम में तो व्रतादि में पंचगव्यादि के समान इसका भी बहुत महत्वपूर्ण उपयोग होता है। यह दो प्रकार से बनता है, एक केशर, अगर, कस्तूरी और कंकोल, इन चार औषधियों के समान भाग लेकर के कर्दम बनावे। दूसरा प्रकार जो है उसमें कस्तूरी दो भाग, केशर दो भाग, चंदन तीन भाग और हरिद्रा एक भाग, ये लेकर के कर्दम बनाया जाता है। इसे यक्ष कर्दम कहते हैं। अब शतकर्दम, तो शतकर्दम जो है शांत सारादि में शतोषधि यानी सौ औषधियों के नाम बताए गए हैं, उन्हीं से शतकर्दम बनता है। सौ कर्णिका का कमल पुष्प होता है, मतांतर में उसी को शतकर्दम कहा गया है, बतलाया गया है। अब ब्रह्मकूर्च, यज्ञ आदि में पंचगव्यादि का हवन ब्रह्मकूर्च से ही किया जाता है। यह आगे के भाग में गांठ लग गांठ लगी हुई यानी गांठ वाली सात हरी दरबा यानी डाब जिसको बोलते हैं, उससे बनता है। यानी सात हरी दरबा, सा हरे होना चाहिए, सूखे हुए डाब नहीं चलते इसमें। तो आगे के भाग में गांठ लगी हो और सात हो, उनसे ये ब्रह्मकूर्च बनता है। और पंचगव्यादि का हवन और ये सब ब्रह्मकूर्च से ही करते हैं। अब सीधे हम Kartik व्रत पर आते हैं। तो सर्वप्रथम हम Kartik का स्नान का विवरण यहाँ पर देंगे और उसके बाद करवा चौथ के व्रत का वर्णन यहाँ करेंगे।
हाँ, तो अभी तक आप व्रतों के नियम, व्रत करने के तरीके और व्रत और उपवास में फर्क और उनकी विधियां आदि जान रहे थे। अब जो Kartik का जो ये दो महत्वपूर्ण व्रत हैं, आज हम उनकी चर्चा कर रहे हैं, उनका विवरण दे रहे हैं, विधान बता रहे हैं। तो सर्वप्रथम मैं कार्तिक स्नान का यहाँ पर वर्णन करूंगा, उसके उपरांत करवा चौथ के व्रत का विधि और विधान उसका वर्णन करूंगा। तो कार्तिक स्नान एक बहुत महत्वपूर्ण प्रकार का एक अनुष्ठान के लीजिए या व्रत कर्म के लीजिए या संकल्प के लीजिए, बहुत फलदायी होता है। तो धर्म कर्म आदि की साधना के लिए स्नान करने की सदैव आवश्यकता होती है। इसके सिवा आरोग्य की अभिवृद्धि और उसकी रक्षा के लिए भी नित्य स्नान से कल्याण होता है। विशेषकर माघ, वैशाख और Kartik का नित्य स्नान काफी अधिक महत्व का होता है। कार्तिक स्नान के बारे में तो बहुत अधिक वर्णन है और कार्तिक स्नान अधिक प्रकार से स्त्रियों द्वारा किया जाता है, कुमारी कुमारी लड़कियों द्वारा किया जाता है और सुहागिनों द्वारा किया जाता है। यानी स्त्रियां इसे अधिक करती हैं, जबकि इसके लिए विधान ये है कि इसे पुरुष भी करें या कर सकते हैं, लेकिन जो व्यवहार में है भारत देश के अंदर, उसमें स्त्रियां अधिक करती हैं। तो इसमें जो वो है, कार्तिकम सकलम मासम नित्य स्नायी जितेंद्रिय जपन हविष्य भुक्षांत सर्व पापै प्रमुच्यते। Kartik मास में जितेंद्रिय रहकर नित्य स्नान करे और हविष्य जौ, गेहूं, मूंग तथा दूध, दही और घी आदि का एक बार भोजन करे तो सब पाप दूर हो जाते हैं। इस व्रत को आश्विनी मास की पूर्णिमा यानी क्वार जो पड़ता है उसकी पूर्णिमा से प्रारंभ करके इकतीसवें दिन Kartik शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को समाप्त करे। इसमें स्नान के लिए घर के बर्तनों की अपेक्षा कुआं, बावली यानी बावड़ी जिसको कहते हैं, या तालाब आदि अच्छे होते हैं, उन्हीं में स्नान करना चाहिए। घर के बर्तनों में या घर में स्नान नहीं करना चाहिए। और कूप आदि की अपेक्षा यानी उनसे भी जो श्रेष्ठ है, कुएं आदि से भी या तालाब आदि से भी, तो वो है कुरुक्षेत्र आदि के तीर्थ, अयोध्या आदि पुरियां और काशी की पांचों नदियां। ये एक से बढ़कर एक उत्तम है। तो जो भी इस उत्तमता में उत्तम आपके सहज ही उपलब्ध हो जाए, या सहज ही आप उसमें स्नान कर सकें, उसी का चयन करें। क्योंकि व्रत हो, उपवास हो या योग हो, इसमें सहजता बड़ा मुख्य साधन है और बगैर सहजता के कोई भी व्रत, उपवास, योग या साधना आदि नहीं करना चाहिए। तो सहज ही उपलब्ध हो, जो भी श्रेष्ठ और उत्तम हो उसे ग्रहण करें, उस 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 प्रकार की प्रक्रिया को अपनाएं। और यह भी ध्यान रखें कि स्नान के समय जलाशय आदि में प्रवेश करने के पहले हाथ, पांव और मैल ये सब अलग से धो लें, तब जल में प्रवेश करें। आचमन करके चोटी को बांध लें और जल कुश से संकल्प करके स्नान करें। संकल्प में कुशा लेने के लिए अंगिरा जी ने लिखा है कि बिना दर्भैश्च यत स्नानम यच्च दानम विनोदकम असंख्यातम च यजप्तम तत्सर्वम निष्फलम भवेत्। यानी कि बिना दाब को लिए, बिना दर्भैश्च यानी बिना दाब के, बिना कुशा, कुशा बोलते हैं इसको, उसके लिए किए हुए सब स्नान, दान, यज्ञ आदि सब व्यर्थ चले जाते, निष्फल हो जाते हैं। तो स्नान में कुशा, दान में संकल्प का जल और जप में संख्या ना हो तो ये सब फलदायक नहीं होते, निष्फल हो जाते हैं। तो भारत के बड़े बड़े नगरों, शहरों या गांवों में ही नहीं, छोटे छोटे टोले तक में भी, यानी कि बिल्कुल जमीनी, बिल्कुल दूर देहात और जंगलों में बसे गांवों तक ये कार्तिक स्नान किया जाता है। कार्तिक स्नान की महिमा है। वहां पर नर नारी सभी बड़े सवेरे उठकर कार्तिक स्नान करते हैं। इसमें विशेषकर स्त्रियां ही इसको अधिक करती हैं। अधिक क्या करती हैं, करती ही हैं, पुरुष तो यदा कदा एक आधा ही मिलेगा इस, इस कार्तिक स्नान में, लेकिन स्त्रियां हर जगह करती हैं। तो प्रातः बड़े सवेरे उठकर कार्तिक स्नान करती, भगवान के भजन गाती और एक भुक्त एक ग्रास और ग्रास वृद्धि नक्त व्रत या निराहार आदि व्रत करती हैं। और रात्रि के समय देव मंदिरों, चौराहों, गलियों और तुलसी के विरवों, पीपल के वृक्षों और लोक उपयोगी स्थानों में दीपक जलाती हैं और लंबे बांस में लालटेन बांधकर किसी ऊंचे स्थान पर, अब इसे आकाशी दीपक कहते हैं, इस आकाशी दीपक से प्रकाशित करती हैं। ये इसकी विधि है कार्तिक स्नान की। अब हम करक चतुर्थी यानी करवा चौथ, उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ एक चीज मैं स्पष्ट कर दूं कि करवा चौथ जो तिथि वो है, ये चौथ के दिन ही मनाई जाती है, लेकिन आज तीज को मनाई जा रही है, यानी तृतीया तिथि को, क्योंकि चतुर्थी तिथि का क्षय हो गया, यानी जो आगे पड़नी थी तो वो तिथि पड़ नहीं रही। तो ऐसी दशा में जो विधान है यहाँ भी मैं उसका वर्णन करूंगा कि ये तृतीया को फिर क्यों मनाते हैं जब चतुर्थी क्षय हो जाए तो। तो करवा चौथ में एक और चीज कि जब कर्क राशि में चतुर्थी तिथि पड़े, यानी कर्क राशि में चंद्रमा हो, तब अगर चतुर्थी तिथि पड़ती है तो असल करक चतुर्थी वही होती है और उसकी बड़ी महिमा और बड़ा विशेष महत्व होता है और वो दुर्लभ चतुर्थी मानी जाती है, उसी को करक चतुर्थी कहते हैं। लेकिन अब जो आज करक चतुर्थी पड़ रही है या करवा चौथ पड़ रही है, इसमें मिथुन का चंद्रमा यानी मिथुन में चतुर्थी पड़ रही है, मिथुन राशि में। दूसरे रोहिणी नक्षत्र है, यानी कि ये आपको धन संपदा सहित और पति प्रेम बढ़ाने वाली, और उनका जीवन तो खैर वो करवा चौथ के व्रत से बढ़ता ही है, लेकिन यहाँ एक चीज भ्रमात्मक है या लोग भ्रम में रहते हैं और अक्सर ये मानते हैं कि करवा चौथ का व्रत स्त्रियां केवल पति की आयु के लिए, उम्र बढ़ाने के लिए ही करती हैं, जबकि ऐसा नहीं है। इसमें ये संतान के लिए भी किया जाता है, संतान की सौभाग्य वृद्धि, उम्र वृद्धि और उनकी उन्नति, वह भी इस व्रत में शामिल रहती है। यह केवल पति के लिए व्रत नहीं होता। वो कैसे है ये प्रावधान मैं अब आगे वर्णन कर रहा हूं, आप उसको सुनिए।
तो यह व्रत Kartik कृष्ण की चंद्रोदय व्यापिनी चतुर्थी को किया जाता है। यदि वह दो दिन चंद्रोदय व्यापिनी हो या दोनों ही दिन न हो तो मात्र विद्या प्रशस्यते के अनुसार पूर्व विद्या लेना चाहिए। तो पूर्व विद्या में तृतीया में पूर्व विद्या हो रही विद्या हो रही है, क्योंकि विद्या तिथियां पड़ रही हैं अब की बार। तो विद्या तिथियां में क्या रहता है कि सूर्योदय में एक तिथि रहती है और सूर्यास्त के समय तिथि दूसरी हो जाती है, यानी विध जाती तिथि एक दूसरे में घुस जाती है, यानी सूर्योदय से शुरू होकर सूर्य अगले सूर्योदय तक नहीं जाती, यानी बीच में आधी तिथि पड़ती है और आधे दिन में ही कभी दूसरी तिथि पड़ जाती है। ऐसी तिथियों को विद्या तिथि कहते हैं। तो विद्या तिथि जब पड़ती हो तो इसमें पूर्व विद्या ले ली जाती है। तो पूर्व विद्या यहाँ तृतीया तिथि है, तो तृतीया में इसलिए यह व्रत किया जा रहा है क्योंकि इसमें चतुर्थी क्षय हो रही है आज। तो चतुर्थी क्षय होने से तृतीया तिथि है, तृतीया में यह व्रत किया जा रहा है। अब इस व्रत को करने के लिए करवा चौथ के व्रत को लिए विधान जो है उस विधान का मैं यहाँ वर्णन कर रहा हूं। इस व्रत में शिव, शिवा यानी शिव और शिवा और स्वामी Kartik और चंद्रमा, इनका पूजन करना चाहिए। यानी ये चार लोग हैं जिसका इसमें करवा चौथ में या करक चतुर्थी में पूजन किया जाता है। कौन? भगवान शिव और शिवा यानी पार्वती, और स्वामी Kartik यानी उनके पुत्र, और चंद्रमा, इनका पूजन किया जाता है। और नैवेद्य में काली मिट्टी के कच्चे करवे में चीनी की चाशनी ढालकर बनाए हुए करवे, यानी कि जो चीनी की चाशनी डाल करके चीनी का एक करवा बनता है, वो काली मिट्टी का कच्चे करवे, मतलब वो एक सांचा टाइप बनता है, उसमें ढाल करके इसको बनाया जाता है। वो लोग यहाँ शक्कर का करवा कहते हैं उसको, वो चीनी का करवा होता है। तो उसको करवे को या फिर जो है घी में सेके हुए और खांड मिले हुए, खांड एक अलग चीज है और शक्कर एक अलग चीज है, ये स्मरण रहना चाहिए। शक्कर, खांड, बूरा और मिश्री, ये सब अलग अलग चीजें हैं। तो यहाँ पर शब्द है इसमें जो करवा चौथ के व्रत में वो खांड मिले हुए आटे के लड्डू अर्पण करने चाहिए। तो एक तो हो गए आपके करवे शक्कर के या घी में सेके हुए खांड मिले हुए आटे के लड्डू, ये अर्पण करने चाहिए। इस व्रत को विशेषकर सौभाग्यवती स्त्रियां अथवा उसी वर्ष विवाही हुई लड़कियां ये करती हैं, यानी जो सुहागनें हैं वो करेंगी या फिर उसी वर्ष में जिन लड़कियों का विवाह हुआ हो उनको करना होगा। और नैवेद्य के तेरह करवे या लड्डू और एक लोटा, एक वस्त्र और एक विशेष करवा पति के माता पिता को देती हैं। यानी कि पति के माता पिता यानी अपने सास ससुर उनको देती हैं। तो इसमें जो भी सुहागिन हो या नवविवाहिता जो व्रती स्त्री हो, उसको चाहिए कि उस दिन प्रातः स्नान आदि कर नित्य कर्म करके उसे उच्चारण करना चाहिए, मम सुख सौभाग्य पुत्र पौत्रादि सुस्थिर श्री प्राप्तये करक चतुर्थी व्रतमहम करिष्ये। मैं देखिए इसका फिर उच्चारण कर रहा हूं जिससे आपको इसको उच्चारण करने में दिक्कत। मम सुख सौभाग्य पुत्र पौत्रादि सुस्थिर श्री प्राप्तये करक चतुर्थी व्रत व्रतम अहम करिष्ये। यह संकल्प करके बालू यानी रेत और सफेद मिट्टी इनका वो बना करके इसकी एक वेदी बनाना चाहिए और उस पर पीपल का वृक्ष लिखना चाहिए, यानी चित्रित करना चाहिए। पीपल का वृक्ष बना चित्रित कर दें और उसके नीचे शिव और शिवा यानी शिव और पार्वती ये दोनों की, और षण्मुख यानी कि कार्तिकेय, षण्मुख कहा जाता है कार्तिकेय को, इनकी मूर्ति या चित्र की स्थापना करना बना बनाना चाहिए। या तो मूर्ति अगर आप बाकायदा उस पर पीपल का एक पेड़ लगा करके और मूर्तियां रख रहे हैं तो मूर्ति लगाएं, और आप जो है उसको चित्रांकन करके कर रहे हैं तो फिर चित्र स्थापना करें उनकी। तो पीपल का वृक्ष, उसके नीचे शिव शिवा और षण्मुख यानी कार्तिकेय की मूर्ति या चित्र स्थापना करके फिर कहना चाहिए, नमः शिवाय शरवाण्ये सौभाग्यम संततिम शुभाम प्रयच्छ भक्तियुक्तानाम नारीणाम हर वल्लभे।
ये बोलना चाहिए। इससे शिवा यानी पार्वती जी का षोडशोपचार पूजन करें, ये स्मरण रखें। यहाँ पर इस व्रत में शिवा यानी पार्वती जी का षोडशोपचार पूजन होगा। आप पंचोपचार या दशोपचार न करें, बल्कि षोडशोपचार पूजन माँ पार्वती का, शिवा का करना चाहिए। और उसके बाद नमः शिवाय इस मंत्र से शिव का पूजन करना चाहिए। और जब ये शिव का पूजन हो जाए, पहले पार्वती जी का हो गया षोडशोपचार, और नमः शिवाय से फिर होगा शिव, शिव यानी शंकर जी का पूजन, और उसके बाद षण्मुखा यानी उनके पुत्र कार्तिकेय जी का षण्मुखाय नमः, इससे स्वामी Kartik का पूजन करके नैवेद्य का जो पकवान है यानी करवा, उस करवे और दक्षिणा ये ब्राह्मण को देकर चंद्रमा को अर्घ्य दें और फिर भोजन करें। और उससे पूर्व जो क्रिया है, जब आप चंद्रमा को अर्घ्य वगैरह दें तो पति को अपने चरण स्पर्श करें और उसके हाथ से ही पानी पीना चाहिए या भोजन वगैरह जो भी करना चाहिए, और चरण स्पर्श करना चाहिए, आशीर्वाद प्राप्त करना चाहिए। अब इसमें तो व्यक्तिगत क्रियाएं हैं तो मैं यहाँ उल्लेख नहीं कर रहा, लेकिन उनको पूर्णतः समर्पण भाव से पत्नी को अपने प्रति पति के प्रति प्रस्तुत या पेश होना चाहिए। अब जो इसमें कथा है वो ये है कि शाक प्रस्थपुर के वेद धर्मा ब्राह्मण की एक विवाहिती विवाहिता पुत्री थी जिसका नाम था वीरवती। उसने करक चतुर्थी का व्रत किया था। तो व्रत का नियम यह था कि चंद्रोदय के बाद भोजन करें, लेकिन उस बेचारी वीरवती कन्या को भूख सहन नहीं हुई, भूख नहीं सही गई और वो भूख से बहुत व्याकुल हो गई और चंद्रमा का उदय नहीं हुआ। तब उसके भाइयों ने पीपल की आड़ में महताब यानी आतिशबाजी आदि का सुंदर प्रकाश फैलाकर उसे एक नकली चंद्रोदय दिखा दिया और वीरवती को भोजन करवा दिया। इसका परिणाम यह हुआ कि उसका पति तत्काल ही अलक्षित हो गया, यानी अप्राप्त हो गया, अदृश्य हो गया।
तब फिर जाकर के बाद में वीरवती ने बारह महीने तक प्रत्येक चतुर्थी का व्रत किया, तब जाकर उसका पति पुनः वापस प्राप्त हुआ। ये एक मैंने संक्षेप में इसकी कथा बताई और विधान भी बता दिया। इस प्रकार से करक चतुर्थी यानी करवा चौथ का व्रत करना चाहिए। और बाकी का जो इसमें श्री गणेश का पूजन है, गुरु का पूजन है, ये सब तो हर पूजा पाठ में या हर सीडी कैसेट में आ चुकी हैं। जब षोडशोपचार पूजा करेंगे तो उसमें ये सब क्रियाएं स्वतः ही आएंगी। लेकिन अब जो चतुर्थी या करवा चौथ है, चूंकि मिथुन के चंद्रमा है, शुक्रवार है और रोहिणी में नक्षत्र है, तो ये एक विशेष महत्व रखता है और आपको विशेष फलप्रद हो, ऐसी मेरी सब आप सबके लिए शुभकामनाएं। और आपका करवा चौथ का व्रत सभी सुहागिनों को, नवविवाहिताओं को शुभ हो और भगवान शिव, शिवा और कार्तिकेय और श्री चंद्रमा जी आपको अखंड सौभाग्य प्रदान करें। आप सदा सुहागिन रहें। आपके पुत्र पौत्र आदि समस्त समृद्धिवान उन्नतिवान बने। मैं इसी शुभकामनाओं के साथ मैं नरेंद्र सिंह तोमर आनंद आज इस करवा चौथ व्रत का वर्णन और कार्तिक स्नान व्रत का वर्णन यहीं पर संपन्न करता हूँ। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। जय श्री कृष्ण, जय जय श्री राधे।